हेलो फ्रेंड्स, गर्मियों के मौसम में अगर रोज़ ice cream खाने को मिल जाए तो ये गर्मी का मौसम भी अच्छा लगने लगेगा। आज मैं फ्रेश इंग्रेडिएंट से ice cream बनाने वाली हूँ, वो भी Mango फ्लेवर। आम को धोकर छोटे छोटे पीस में काट लेना है। मैं यहाँ एक ही आम का यूज़ करूँगी, क्योंकि एक आम से ही अच्छी क्वांटिटी में पल्प निकल गया है। आम को हमें यहाँ छोटे छोटे पीस में काटना है। जब आम कट जाए तो गैस के ऊपर एक पैन रखेंगे। इसमें कटे हुए आम को डाल दें। गैस का फ्लेम यहाँ मीडियम कर दें। अब इसमें चीनी डालेंगे। जितना आम है उसका आधा हमें चीनी लेना है। आम और चीनी को हमें लो मीडियम फ्लेम पर पकाना है। चीनी को हमें चलाते हुए पकाना है, नहीं तो नीचे से ये तुरंत जल जाएगी। चीनी जैसे जैसे पिघलेगी वो एक चाशनी बन जाएगी। आम को चीनी के साथ अच्छी तरह पकाना है। इसमें हम आधा कप पानी डाल देंगे, जिससे चीनी जमेगी नहीं, आम भी अच्छी तरह पक जाएगा। गैस का फ्लेम लो कर दें और एक बार आम को अच्छी तरह चला दें। इसे हम ढक कर करीब 10 मिनट तक पकाएंगे। 10 मिनट में आम अच्छी तरह पक जाएगा और सॉफ्ट हो जाएगा। 10 मिनट हो चुके हैं। देखिए आम अच्छी तरह पक गया है और चाशनी भी पक गई है। इस स्टेज पर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। इसे हमें अच्छी तरह ठंडा कर लेना है। अब एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और तैयार आम को इसमें डाल दें और इसे पीस लेंगे। इस तरह आम की प्यूरी बन जाएगी। इस प्यूरी से जब ice cream बनाएंगे तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, क्योंकि आम चीनी के साथ अच्छी तरह पक गया है। अब ice cream बनाने के लिए दूध लेंगे। मैंने यहाँ करीब एक लीटर दूध लिया है। इसे गैस पर रखकर हमें थोड़ी देर पका लेना है। हाई फ्लेम पर हमें दूध को पकाना है, जिससे ये थोड़ी गाढ़ी हो जाए। हमें एक छोटी कटोरी में आधा कटोरी दूध लेना है। इसमें एक चम्मच Custard powder डालेंगे और इसे अच्छी तरह मिला लें ताकि इसमें एक भी लम्स ना रहे। इस तैयार कस्टर्ड के घोल को उबलते हुए दूध में डाल दें। इसे हम धीरे-धीरे करके डालेंगे।
इसे थोड़ा सा डालें, फिर चला लें, फिर पूरा कस्टर्ड डाल दें। इससे कस्टर्ड जमेगा नहीं। इस दूध को हमें मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट तक पकाना है, जिससे कस्टर्ड अच्छी तरह पक जाए। कस्टर्ड डालने से धीरे धीरे दूध गाढ़ा होता जाता है। इस स्टेज पर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। इसे बंद गैस में थोड़ी देर और चला दें, जिससे नीचे से ये चिपके ना। इसे हमें पूरी तरह से ठंडा करना है। जब दूध अच्छी तरह ठंडा हो जाए, तब कस्टर्ड Milk को Mango प्यूरी के साथ मिक्सी में डाल देंगे और इसे एक बार मिक्सी में चला लें। इस तरह ice cream को जमाने के लिए दूध अच्छी तरह बनकर तैयार हो गया है। इसे किसी बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे। इस कंटेनर को हमें अच्छी तरह ढक देना है, जिससे ice cream के ऊपर बर्फ़ न जमे। इसे हम पूरी रात या आठ घंटा के लिए फ्रीज़र में रख देंगे, जिससे दूध अच्छी तरह जम जाएगी और ice cream बनकर तैयार हो जाएगी। आठ घंटे बाद ice cream को निकालते हैं। इसे फ्रीज से निकाल कर थोड़ी देर यूँ ही छोड़ देंगे, जिससे ये आसानी से डीमोल्ड हो जाएगा। फॉइल पेपर को हटा लेते हैं। देखिए, ice cream अच्छी तरह जम गई है। चाकू की सहायता से किनारे को हटा लेंगे, जिससे ice cream कंटेनर से अच्छी तरह अलग हो जाएगा। इसे एक प्लेट के ऊपर पलट दें और ऊपर से टैप कर दें, जिससे ice cream अच्छी तरह निकल जाएगी। देखिए, ice cream कितनी अच्छी तरह निकल गई है। इसे आइस ट्रे के ऊपर रखें, जिससे ice cream काटने वक्त पिघले ना। देखिए कितनी अच्छी तरह कट जा रही है और कितनी क्रीमी बनकर तैयार हुई है। एक बार आप इस तरह ice cream बनाकर ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। Thank you.